जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका मेरा अपना YouTube channel Kishan global studies पर। साथियों, कल हम लोग पढ़े थे मौर्य वंश, मौर्य के बारे में पढ़े थे। आज हम लोग पढ़ेंगे मौर्य उत्तर गुप्त पूर्व काल, ठीक है। एक सौ पचासी ईसा पूर्व और 319 ईसा पूर्व के बीच में क्या हुआ, टोटल एक ही क्लास में जान के खत्म कर देंगे, ठीक है। कल फिर नया चैप्टर को पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप दोस्तों को जरूर से जरूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और वीडियो अंत तक देखने के बाद आपको अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और भी अच्छा लगेगा तो लाइक भी कर लीजिएगा। और साथ ही साथ बेसिक बातें, अगर आप मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को नहीं फॉलो किए हैं तो फॉलो जरूर से जरूर कर लीजिएगा, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है। और साथ ही साथ आप टेलीग्राम में नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर से ज़रूर जुड़ जाइएगा, क्योंकि जैसे ही क्लास खत्म होगा आपको पीडीएफ टेलीग्राम में मिल जाएगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं, चैप्टर जो है वो मौर्य उत्तर गुप्त पूर्व काल का है, ठीक है। इसका पहला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और पहला जो क्वेश्चन क्या है उसको देखेंगे, ठीक है साथियों। ये पहला क्वेश्चन है आपके सामने, ठीक है। देखिए सवाल है साथियों, और साथियों ये बता दूं कि एक ही क्लास में ये चैप्टर जो है पूरा खत्म हो जाएगा। कल जो आएंगे फिर नया चैप्टर लेके आएंगे, ठीक है। और इस चैप्टर में जितना भी सवाल होगा मैं कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। तो वीडियो स्किप ना कीजिएगा, ठीक है। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा, ठीक है। तो देखिए पहला सवाल क्या है, सवाल है अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की हत्या कर किसने शुंग वंश की स्थापना अठारह सौ पचासी ईसा पूर्व में की। देखिए साथियों सवाल है अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की हत्या कर किसने शुंग वंश की स्थापना अठारह सौ पचासी ईसा पूर्व में की, तो पुष्यमित्र ने किया साथियों। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, किसने किया, पुष्यमित्र करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुष्यमित्र शुंग, ठीक है, पुष्यमित्र शुंग मौर्य सम्राट बृहद्रथ की राजकीय सेना में किस पद पर आसानी था, किस पद पर जो था आसान था, तो सेनापति आसान था साथियों। ये पद जो था सेनापति का वो आसान था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कण्व, कण्व और कानव वंश का संस्थापक कौन था, तो वासुदेव था साथियों, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवाहन, आंध्र सातवाहन वंश का संस्थापक कौन था, तो सिमुक करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, सवाल है सातवाहनों ने पहले स्थानीय अधिकारों के रूप में काम किया था, ठीक है, पहले स्थानीय अधिकारों के रूप में क्या किया था, काम किया था। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा साथियों मौर्य के अधीन करेक्ट आंसर। वो पहले जो अधिकारियों के रूप में काम किया था साथियों वो मौर्य के अधीन काम किया था, ठीक है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा मौर्य के अधीन ही वो काम किया था, इसलिए वो मौर्य के अधीन कहा जाता है। अगर कोई व्यक्ति काम अभी कर रहा है मोदी के काल में तो उसको बोला जाएगा मोदी के अधीन कार्य मतलब करना, ठीक है। तो ये काम जो किया था वो ये किया था मौर्य के अधीन, ठीक है साथियों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सवाल है, वह महानतम कुषाण नेता कौन था जो बौद्ध बन गया था? बौद्ध बन गया था कनिष्क। कौन था? कनिष्क था साथियों, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट सवाल है, कुषाण काल के दौरान मूर्तिकला गंगाधर शैली किसका मिश्रण है? तो भारत, ग्रीक, यूनानी शैली का मिश्रण है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल है कनिष्क की जो राजधानी है, बहुत अच्छा सवाल है साथियों, कनिष्क की राजधानी कहाँ है? तो कनिष्क की राजधानी पुरुषपुर है साथियों, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुषपुर किसका दूसरा नाम है? तो पेशावर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरक किसके राज चिकित्सक थे? चरक जो है वो किसके राज चिकित्सक थे साथियों? तो कनिष्क का करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तक्षशिला के प्रसिद्ध स्थल होने का कारण था, प्रसिद्ध वो स्थल हो गया है, ठीक है, वो प्रसिद्ध स्थल है तक्षशिला, ठीक है, तो होने का वो क्या कारण था ये बताना है। तो गंगाधर कला, सॉरी साथियों, गंगाधर कला, ठीक है, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल है साथियों, भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा किसने चलाया था? भारत में जो सर्वप्रथम जिसको बोलते हैं मुद्रा और उसको बोलते हैं पैसा भी बोलते हैं, ठीक है, तो वो जो चलाया था सबसे पहले वो किसने चलाया था? तो इंडो बैक्ट्रियन ने चलाया था, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, वीडियो अच्छा लगेगा तो दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है, ताकि दोस्तों का भी मदद हो सके, ठीक है साथियों, आपसे मेरा रिक्वेस्ट है। सवाल है, किस संग्रहालय ने, सॉरी साथियों, किस संग्रहालय में कुषाणकालीन मूर्तियों का संग्रह अधिक मात्रा में है? तो मथुरा संग्रहालय साथियों करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सोने के सर्वाधिक शुद्ध सिक्के जारी किया? तो कुषाण ने सा, साथियों क्या किया, सोने के सिक्का, ऐसे सवाल पूछ सकता है एग्जाम सेंटर में साथियों कि सोने की सिक्का जो जारी किया सर्वाधिक वो किसने किया? तो ये सवाल हो जाएगा कि कुषाण ने किया, ठीक है। लेकिन इस तरह पूछ सकता है कि कुषाण ने जो अपने काल में सर्वाधिक जारी किया, डैश डैश जारी किया, क्या जारी किया? तो सोने का सिक्का जारी किया, ठीक है साथियों, इस तरह भी सवाल पूछ सकते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है, सातवाहनों के समय में मुद्रा सर्वाधिक किस धातु के बने होते हैं? ठीक है, तो वह सीसा के बने होते हैं साथियों। साथियों बहुत अच्छा सवाल है कि पूछा गया है कि सातवाहनों के समय जब धातु मुद्रा, मुद्रा जिसको बोलते हैं पैसा, ठीक है, वह जो बने होते थे सर्वाधिक मात्रा में वो सीसा के बने होते हैं, ठीक है। एग्जाम सेंटर में घुमा सकता है क्वेश्चन कि सर्वाधिक मात्रा में, मतलब ऐसे भी पूछ सकता है साथियों कि सीसा सर्वाधिक मात्रा में उपयोग किया जाता था किसमें, तो मुद्रा बनाने में, ठीक है साथियों, करेक्ट आंसर ये भी हो जाएगा और ये भी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनिष्क के समकालीन कौन थे? कनिष्क के समकालीन तो साथियों वो थे, वो नागार्जुन भी थे और अश्वघोष और वसुमित्र भी थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वंश के शासकों ने ब्राह्मणों एवं बौद्ध भिक्षुओं को क्रम मुक्त भूमि या गांव भूमि अनुदान देने की प्रथा आरंभ किया? तो सातवाहन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रंगमंच में यवनिका पदार्थ, सॉरी यवनिका पर्दा, ठीक है, यवनिका क्या है साथियों, पर्दा का शुभारंभ किसने किया? तो यूनानियों ने किया, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीयों के महान रेशम मार्ग किसने आरंभ किया? तो कनिष्क ने किया, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल है, किसने बड़े पैमाने पर स्वर्ण मुद्राएं सोने की मोहर लग चलाई? साथियों सोने की मोहर चलाई, बहुत अच्छा सवाल है, तो कुषाण शासकों ने चलाया, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरक और नागार्जुन किसके दरबार की शोभा थे? तो कनिष्क के दरबार के शोभा थे साथियों, ये करेक्ट आंसर है। सवाल है नेक्स्ट, शक संवत का प्रारंभ किस सम्राट के शासनकाल में अठहत्तरवें ईसा पूर्व में हुआ था? तो कनिष्क के काल में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है, तक्षशिला विश्वविद्यालय स्थित कहाँ है साथियों? पाकिस्तान में है। बहुत अच्छा सवाल है साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, ये रिपीटेड सवाल है और बहुत बार एग्जाम में पूछा जाएगा कि तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है, तो वो पाकिस्तान में है। और ये भी पूछ सकता है पाकिस्तान में ऐसा कौन सा विद्यालय है जो स्थित है, तो तक्षशिला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल है, प्राचीन काल में कलिंग का महान शासक कौन था? कलिंग का महान शासक कौन था? तो खारवेल था, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है साथियों। साथियों मैं बता दूं, वीडियो अच्छा लगेगा तो जरूर से जरूर आप कमेंट कीजिएगा, ठीक है, आपका कमेंट का रिप्लाई भी दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल है, कुषाण काल में सबसे अधिक विकास किस क्षेत्र में हुआ था? तो वास्तुकला में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवाहनों ने आरंभिक दिनों में अपना शासन कहाँ शुरू किया था? तो आंध्र प्रदेश में किया था, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवाहन राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो पैठन प्रतिष्ठान, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अभिलेख कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है? तो हाथी गुफा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सातवाहन नरेश ने गाथा सप्ती, गाथा सप्तशती, गाथा सप्तशती नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की? तो हाल, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवाहन शासकों की राजकीय भाषा जो थी वो क्या थी? तो प्रकृति, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य के ध्वज के पश्चात कई आक्रमणों की श्रृंखला श्रृंखला रही। भारत पर सबसे पहले आक्रमण किसने किया था? तो बैक्ट्रियन ग्रीक ने किया था, करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों भारत पर देखिए सवाल है साथियों कि मौर्य के ध्वज, ठीक है, मौर्य के क्या है, मौर्य के ध्वज के पश्चात कई आक्रमणों की श्रृंखला रही। भारत पर सबसे पहले आक्रमण किसने किया था? तो बैक्ट्रियन ग्रीक ने किया था, वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ था? विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ था? तो अंठानवे ईसा पूर्व से हुआ था साथियों। कब से हुआ था? अंठानवे अंठावन, सॉरी साथियों अंठावन ईसा पूर्व से करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, सवाल है मौर्य के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य जो था वो कौन था? वो सातवाहन था, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बौद्ध की सॉरी बुद्धि, ये साथी बुद्धि की खड़ी प्रतिभा, बुद्धि की खड़ी प्रतिमा किस काल से सॉरी किस काल में बनाई गई? किस काल में बनाई गई? तो कुषाण काल में बनाई गई साथियों, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? तो कण्व करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस चीनी जनरल ने, किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया? बहुत अच्छा सवाल है, तो पेन, पेन चाओ ने हराया था। किसने हराया था साथियों? पेन चाओ ने किसको हराया था? कनिष्क को हराया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिमी भारत में सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्के जारी किया था, तो किसने किया था? तो कुषाणों ने किया था, करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है जो कला शैली भारतीय और ग्रीक यूनानी शैली का सम्मिश्रण है उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो गंगाधर कहते हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था? कनिष्क जो था साथियों वह किस बौद्ध धर्म के अनुयायी था जिसका प्रसार उसने मध्य एशिया व सुदूर पूर्व में किया था? तो महायान में किया था, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कनिष्क के शासनकाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना कौन सी थी? तो चतुर्थ बौद्ध संगीति करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राचीन भारत का महान व्यवसायीकरण जो था पतंजलि किसका समकालीन था? तो पुष्यमित्र शुंग का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है सर्वप्रथम भारत में विश्व सॉरी हाँ सर्वप्रथम भारत में विश्व युद्ध संस्कृत भाषा में लंबा अभिलेख किस राजा द्वारा जारी किया गया था? तो शक राजा रुद्रदमन द्वारा साथियों जारी किया गया था, ये करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है साथियों किस राजा के शासन काल में ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया? क्या है? सेंट थॉमस भारत आया, तो गोंदोफिनर्स, सेंट थॉमस जो भारत आया वो गोंदोफिनर्स के साथ में आया था, ठीक है। नेक्स्ट है किस कुषाण शासक ने सर्वप्र-, सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा जारी किया? तो कडफिसस करेक्ट आंसर है, क्या है? कडफिसस करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस वंश के शासकों ने छत्र प्रणाली का प्रयोग किया? तो शकों ने करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है त्राता, त्रातार मुक्तदाता, त्रातार मुक्तदाता उपाधि किस वंश के शासक ने धारण किया था? तो शक ने धारण किया था, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन काल के भारत पर आक्रमण के समय संबंध में कौन सा सही कालानुक्रम है? तो यूनानी शक कुषाण करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम बार सैनिक शासन मिलिट्री, ठीक है, मिलिट्री गवर्न्स गवर्नमेंटशिप का व्यवहार में लाया गया था। व्यवहार में जो लाया गया था वो कब लाया था, किसके द्वारा लाया गया था, लाया गया था, ठीक है, तो ग्रीकों के द्वारा लाया गया था, ये करेक्ट आंसर है, ठीक है साथियों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट सवाल जो है बहुत अच्छा सवाल है साथियों, इस चैप्टर में जितना भी सवाल है आपको एक ही क्लास में करवाया जाएगा, ठीक है। तो वीडियो का आप स्किप ना कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा। देखिए आगे जो सवाल है वो बहुत अच्छा सवाल है। सवाल है, ईसा पूर्व दूसरी सदी के प्रारंभ में उत्तरी अफगानिस्तान में स्थापित भारत यूनानी राज्य था, तो बैक्ट्रिया राज था। क्या था? बैक्ट्रिया राज। नेक्स्ट है कि चार धातुओं सेना चांदी, तांबा एवं सीसा के सम्मिश्रण से बने सम्मिश्रण से बनने वाले सिक्के को क्या कहा जाता है? तो कार्णपस, क्या कहता है? कार्णपस का, कार्णपन कहा जाता है साथियों, ये मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम रोम के साथ किन लोगों का व्यापार प्रारंभ हुआ? रोम के साथ का रोम के साथ जो व्यापार प्रारंभ हुआ था साथियों वो किन के साथ हुआ था? तो तमिल एवं चेरों के करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य मौर्योत्तरकालीन मौर्योत्तरकालीन प्रमुख बंदरगाहों में कौन अत्यंत है? तो कोचीन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान को पेरिप्लस ऑफ the इरिशियन से पोडेक, इरिशियन सी में पोडेके के नाम से भी संबंधित किया जाता है? तो अरिकामेडी, क्या है? अरिकामेड, ठीक है साथियों, अरिकामेड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य उत्तर काल में किसने भारत में हिंदू यूनानी राज्य की स्थापना की? तो डेमेट्रिस, सॉरी साथियों, डेमेट्रियस करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अपने जीवन के उत्तरार्ध में अपने पुत्र के हाथों में राजसत्ता सौंपकर बौद्ध भिक्षु हो गया? तो मिनाडर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुषाण का संबंध था तो किसके साथ? चीन के यूची जनजाति के साथ, ठीक है साथियों, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल है, कौन कनिष्क के बौद्ध होने के लिए उत्तरदायी था? तो अश्वघोष करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोमन साम्राज्य के अनुसरण पर किस वंश के शासकों के कैंसर सीजर की उपाधि ग्रहण की? तो कुषाण करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवाहन नरेश हाल के हाल के समकालीन गुणा गुणाढ्य ने किस प्रकृति ग्रंथ की रचना की? तो बृहत कथा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अभिलेख में चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों का उल्लेख किया गया? तो महाक्षपत्र, रुद्र दमन और जूनागढ़ अभिलेख में किया गया। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में किस एक ने नियत रूप से सोने के सिक्के चलाए? तो कुषाण करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, सवाल अंतिम है इस चैप्टर का। सवाल है, कलिंग नरेश खरवेल किस वंश से संबंधित था? तो चैदी, क्या है? चैंदी, ठीक है, चैंदी से संबंधित था, ठीक है, चैंदी वंश से, चैंदी वंश से संबंधित करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है साथियों, तो ये था मौर्य उत्तर गुप्त पूर्व काल का टोटल सवाल जो साथियों था वो सत्तर सवाल था, जो मैं कंप्लीट कर दिया और चैप्टर भी खत्म कर दिया। कल फिर आगे नया चैप्टर में मिलेंगे, ठीक है। तो आप दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, आप जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो मिलेंगे कल फिर नया चैप्टर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।